नमस्कार दोस्तों, बहुत ही बढ़िया वैकेंसी आई है दोस्तों, बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी आई है आप लोगों के लिए, जिन्होंने seventh eight nine tenth eleven twelfth जितनी भी क्लास पढ़े हुए हो आप आप सबके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी आई है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जो वैकेंसी निकली है वो है कैफे कॉफी डे में। अब दोस्तों इस फॉर्म को भरना कैसे है, कौन कौन भर सकता है और जॉब की जो लोकेशन होगी वो क्या होगी, आज हम इस वीडियो में वही बातें करेंगे और आपको लाइव फॉर्म भर के दिखाऊंगा, जैसे कि मैं अपनी सारी वीडियोस में आपको दिखाता हूं। चलिए दोस्तों अपने चैनल को लाइक कर लो, सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को शेयर जरूर कर देना। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, उस पर आपको डायरेक्ट क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो स्क्रीन दिखेगी वो कुछ इस प्रकार दिखेगी और आपको ये अप्लाई करना है। देखिए आपके सामने स्क्रीन ओपन हो चुकी है और जैसे कि आप देख रहे हैं नीचे अप्लाई नाउ, ये कैफे कॉफी डे की ऑफिशियल वेबसाइट है जिसमें हम देखेंगे कौन कौन सी पोस्ट के लिए है, कैसे कैसे अप्लाई करना है। बड़े ध्यान से तसल्ली से समझना दोस्तों। देखिए अप्लाई में सबसे पहले आपको लिखना है अपना नाम, फिर ईमेल एड्रेस। जो ईमेल एड्रेस आप भरोगे वो एकदम ऑथेंटिक और चालू उसमें होना चाहिए कि आपको उसका आईडी पासवर्ड पता हो ताकि आप उस पर देख रेख कर सकें। मोबाइल नंबर डालना है, जेंडर डालना है, जेंडर में देख लेते हैं मेल फीमेल अदर्स, यानी कि सब इसको भर सकते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं पोजीशन। देखिए दोस्तों कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना है आपको, तो area manager, zonal business manager operation, assistant manager learning and development. दोस्तों तीन टाइप की पोस्ट इन्होंने निकाल रखी है, तो आपको कोई भी जिसमें भी आपको अप्लाई करना है वो आप भर दीजिए, जैसे कि एरिया मैनेजर। इसमें आपको डालनी है डेट, इसमें डालनी है सिटी, इसमें डालना है रिज्यूम। रिज्यूम कैसे बनाना है दोस्तों, अब हम थोड़ी देर में वो बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें आपने एक चीज नोटिस की होगी कि कहीं भी इन्होंने एज क्राइटेरिया और क्वालिफिकेशन को जज नहीं किया है। देखिए दोस्तों ये क्या होता है कि ये आपका एक इंटरव्यू, वर्चुअल इंटरव्यू लेते हैं, उसके बिहाफ पे आपके अंदर कम्युनिकेशन स्किल कैसी है वो देखते हैं और उसके बिहाफ पे ज्वाइनिंग देते हैं। तो दोस्तों इस चीज को माइंड में सेट रखिए कि आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए वो एकदम बढ़िया होनी चाहिए ताकि आपको ये फटाफट ज्वाइन करा सके और कोई भी इसमें प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। अब दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूं कि आपको अपना रिज्यूमे कैसे बनाना है। काफी लोगों के मेरे पास सवाल आते हैं कि सर हमें बताइए कि रिज्यूमे कैसे बनाते हैं, क्या करना है, तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर डिस्क्रिप्शन में ना मिले तो आप मुझे Instagram पे मैसेज करके मुझसे डायरेक्ट बात करके आप ले सकते हैं। मैं Instagram पे भी ये डाल दूंगा इसकी कॉपी, आप उसको समझ सकते हैं। अब देखिए दोस्तों मैं आपको देख, जैसा आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे, यहां आपको सबसे ये रिज्यूमे की एक कॉपी दिखा रहा हूं मैं आपको। इसमें क्या करना है, सबसे ऊपर आपको लिखना है नाम की जगह अपना नाम, ऐसे नाम लिखना है, नीचे ऑब्जेक्टिव में ऑब्जेक्टिव लिखना है, मतलब स्किल्स वगैरह लिखनी है, आपकी क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, आप वो सर्च भी कर सकते हैं गूगल पे। अगर आपको चाहिए हो तो आप मुझसे कमेंट के सेक्शन में ले सकते हैं।
एजुकेशन जहां जितनी भी आपकी पढ़ाई है, जितनी भी आपने की हुई है, एट टेंथ ट्वेल्थ, जितनी ग्रेजुएशन, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है, आप उसको यहाँ पे भर सकते हैं। इसके बाद स्कूल एक्टिविटीज, आपने कौन कौन सी एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट किया, अगर जो किया है तो ठीक है, अगर अदरवाइज नहीं किया है तो आप इसको छोड़ दीजिएगा। कम्युनिटी सर्विस, आपने कोई कम्युनिटी सर्विस को प्रोवाइड किया हो, ड्यूटी परफॉर्म कहीं पहले से वर्क किया हो, एक्सपीरियंस दिया हो। अब देखते हैं दोस्तों कोई आपको अवार्ड मिला हो, स्ट्रेंथ रेफरेंस किसके रेफरेंस से है, यहाँ ऊपर अपना एड्रेस और फोन नंबर और ईमेल एड्रेस। इसमें आप कुछ और अपनी तरफ से भी ऐड करना चाहो तो आप वो भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल ही ऐसा बनाना है। और इससे थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप गूगल पे जाके रिज्यूमे सर्च कर सकते हैं, तो उनके बिहाफ पे आप देख सकते हैं कैसे कैसे इन्होंने बनाया है, तो वो रिज्यूमे बना के आपको वहां पे अपलोड कर देना है। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, आपका कोई और सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे बात कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video.